हेलो फ्रेंड्स तो जैसे कि हम सब जानते हैं कि लैमन प्लांटेशन ड्राइव जिला कांगडा हिमाचल प्रदेश में नसस के माध्यम से संचालित की जा रही है और इस कड़ी में एक नया प्रयोग हम करने जा रहे हैं जिसमें हम जो है नेम्बू के पौधे के पत्तों के मा जाने का प्रयास करेंगे तो देखते हैं कि यह प्रयोग इतना सफल होता है क्योंकि यह मेरे लिए प्रतम दफ़ा है कि मैं निम्बू के पत्ते में से जड़े निकालने की कोशिश करूँगा तो कुछ एक जो पौधे हमारे पास ओलड़ी लगे हुए हैं उसमें से हम जो ह पर किसी गमले में या किसी विशेश जगा पर जो है लगा कर और अन्य पौधे जो हैं बिना किसी ज़्यादा कीमत के बिना किसी ज़्यादा कॉस्ट के बिना किसी ज़्यादा एफर्ट के जो हैं प्राप्त करने की कोशिश करेंगे तो आईए देखते हैं तग बग 28 दिन पहले नियंबू के पत्तियों को जो है दो भॉप घेया था तो इसमें जड़े लगाने कि अ इरियां से डेवी हैं तो पुल मिलाकर जो कापी दिनों से हम प्रयास कर रहे थी कि निम्बू की पत्ते से जो है हम पौधा लगाने की कोशिश में सफल हो सके तो आज वो परणाम जो सफल होता है वो दिखाई देया है आपके सामने पर देख लेते हैं किस प्रिकार से जड़े जो हो इसके निकली ह जो है इसके बॉटम में आपको जड़ जो हो निकली हो दिखाई दे रही है तो फुल मिलाकर मेरा कहने का मतलब यह है कि आप अब इस जड़ के माधिन से एक निया नेम्बू का पौधा कहीं भी लगा सकते हैं इस प्रकार से एक पत्ती यहां भी है एक पत्ती यह भी है एक पत्ती जो इसमें लगी हुई थी कहीं और बोड़ी-बड़ी पत्ती लेकिन वो किसी कारणवस्ट जो है वो इसमें रोपित जंक से नहीं हो पाई है यह फिस टायद वो परसात के पानी की वज़ा से साथ में ही इसमें बह गई है तो पुल मिलाकर मेरे पास सब जो है चार पांच पत्तों में से जो है यह चार जो पत्तियां है वो अपना जो पौधे का रोप है उसको लेने में अब यह सक्षन हो जाएंगी जड़के आने के बाद तो पुल मिलाकर यह जो परयोग है एक तरह से सफल रहा है